Hello everyone, welcome to MYUPSC. Current affairs के जो जनवरी से और अभी थर्टी फर्स्ट मई तक जितने भी इम्पोर्टेंट MCQs हैं वो सब आपको रेगुलर बेसिस पे करवाए जा रहे हैं। इसके तीन पार्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम पार्ट फोर्थ डिस्कस करेंगे। सारे क्वेश्चंस आपके जो अपकमिंग एग्जाम्स हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा इनको। ये सभी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये टॉपिक्स ज़रूर आप इनको पढ़िएगा। कोशिश करता हूँ यहाँ पे आपको एक एक टॉपिक अच्छे से डिस्क्राइब करने की। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Let's begin. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस योजना के तहत मछुआरों को बीमा कवर, वित्तीय सहायता और किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा भी प्रदान की जाती है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का आदर्श वाक्य मत्स्य क्षेत्र में सुधार, प्रदर्शन और परिवर्तन करना है। क्वेश्चन में पूछा गया है, consider the following statements with reference to Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. पहला जो स्टेटमेंट है ये है, fisherman are provided with insurance cover, financial assistance and a facility of Kisan credit card as well under this scheme. Statement second जो है ये है, the motto of the, uh, Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana is to reform, perform and transform. Reform, perform and transform. तो करेक्ट कौन सा है इनमें से, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत जो मछुआरे बीमा कवरेज, इनको वित्तीय सहायता और किसान क्रेडिट कार्ड जैसी सुविधाएं ये इसमें है। पहला स्टेटमेंट सही है। इसका जो मोटो है ये बिल्कुल सही है, रिफॉर्म, परफॉर्म एंड ट्रांसफॉर्म, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ओमार्गस खांडेश भृंग को कैरोटीन भृंग के रूप में जाना जाता है, इसे नेक्रोफेगस के रूप में वर्गीकृत किया गया जाता है। वैसे ऑर्थोपोड जो मृत अवशेषों को भोजन करते हैं नेक्रोफेगस कहलाते हैं। इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है? जो ओमार्गस खांदेश बीटल है is known as a keratin beetle and is classified as necrophagous.
दूसरा जो स्टेटमेंट है, the arthropods which feed directly on dead remains are called necrophagous. देखिए जो ओमार्गस खांडेस झिंगूर को कैरोटीन ब्रंच के रूप में जाना जाता है और इसे नेक्रोफेगस के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो ये पहला स्टेटमेंट सही है। ये जो प्रजाति है ये ट्रोगिडे समूह से संबंधित है। जब एक कीट को नेक्रोफेगस के रूप में हम वर्णन करते हैं तो इसका अर्थ ये होता है नेक्रोफेगस कि वो एक मृत और सड़े हुए जानवरों का मांस खाता है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। अगस्त्यारकूदम शिखर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? अगस्त्यारकूदम भारत के वेस्टर्न घाट में स्थित एक चोटी है और केरला की ये सबसे ऊंची चोटियों में से एक है और केरला के दक्षिणी भाग में स्थित है। सो ये इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा केरला। मैप में आप जरूर देखिएगा, जो केरला का मैप है उसमें आपको ये जो तिरुवनंतपुरम है उसके मैप में राइट साइड में मिलेगा ये, ये शिखर आपको, आप इसको मैप में जरूर लोकेट कीजिएगा। 5G नेटवर्क के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और करेक्ट कौन सा है, सही कौन सा है। यह एक नया नेटवर्क है जिसे सिंगल हाई फ्रीक्वेंसी बैंड पर कार्य करने के लिए डिजाइन किया गया है। यह नेटवर्क की जो विलंबता है, लेटेंसी, उस गति को बढ़ाएगा। 5G नेटवर्क की बात हो रही है। With reference to the 5G network consider the following statements. Statement first क्या है? It is a network, new network design to work in a single high frequency band. दूसरा जो स्टेटमेंट है ये है it will increase the latency speed of the network. तीसरा जो स्टेटमेंट है ये है it will facilitate and enhance machine to machine communication. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? 5G नेटवर्क है ये पांचवी पीढ़ी का मोबाइल नेटवर्क है। 1G, 2G, 3G, 4G network के बाद ये नया वैश्विक वायरलेस है, मानक है। 5G क्या है? जो थ्री बैंड है, लो, मिड और high frequency spectrum. Low, mid और हाई फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम, ये तीन होते हैं, थ्री बैंड होते हैं 5G में, इन पे काम करता है ये, जिनमें से सभी के अपने उपयोग और इन सब की सीमाएं हैं। सो पहला स्टेटमेंट सही नहीं है जिसमें कहा है कि सिंगल हाई फ्रीक्वेंसी बैंड पर, बैंड पर कार्य करने के लिए डिजाइन किया है। 5G नेटवर्क सिंगल फ्रीक्वेंसी पे काम नहीं करता है। ये जो तीन बैंड हैं, लो, मिड और हाई फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम, इन पे काम करता है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। यह नेटवर्क की लेटेंसी गति को बढ़ाएगा।
5G mobile network पर डाउनलोडिंग और अपलोडिंग की जो स्पीड है उसको बढ़ाएगा। 5G के जो हाई स्पेक्ट्रम बैंड है, जो इंटरनेट की स्पीड है, उसको लगभग 20 जी जी बी पी एस जितनी अधिक होने का परीक्षण किया गया है इस पे, जो 20 गीगाबाइट पर सेकेंड है। जबकि 4G में अधिकतम जो इंटरनेट डेटा स्पीड थी वो 1 जी बी पी एस थी, 5G में 20 है। 5G ये विलंबता को कम करेगा, यानी एक नेटवर्क से जो प्रतिक्रिया देने में टाइम लगता है उसको कम करेगा। तो जो ये कहा है विलंबता की गति को बढ़ाएगा, नहीं, ये इसको कम करेगा। पहले वन जी बी पर वन जी बी पी एस था, अब ट्वेंटी जी बी पी एस हो गया, तो ये तो टाइम कम कर रहा है। मशीन टू मशीन संचार को सुविधाजनक बनाएगा। 5G machine to machine संचार की जो सुविधा है उसमें वृद्धि करेगा। ये एक्चुअली कई एग्जाम्स में पूछा भी गया है, पूछा गया है क्वेश्चन कि जो आईओटी की बात करते हैं, आईओटी क्या है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स, इसका फाउंडेशन निम्न में से कौन सा है? तो जो 5G है it is called the foundation of the internet of things. जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है उसकी नींव है ये 5G। तीसरा स्टेटमेंट ये सही है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा सी, केवल तीसरा ही सही है। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि किसी भी नागरिक को राज्य निधि से बनाए गए कुएं, तालाब और स्नान घाटों के उपयोग से वंचित नहीं किया जा सकता? क्वेश्चन में पूछा गया है ये कौन सा आर्टिकल ऐसा कहता है, सबके लिए है ये। सो देखिए आर्टिकल 15, 15 फर्स्ट एंड सेकंड, इसमें कहा गया है आर्टिकल 15 फर्स्ट और सेकंड में कि राष्ट्र को धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या प्लेस ऑफ बर्थ ऐसे किसी भी एक या एक से ज़्यादा जो पहलू है उनके आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए, या यूं ये भेदभाव करने से रोकते हैं ये आर्टिकल। और ये प्रावधान ये निर्धारित करते हैं कि कोई दुकान है, होटल है, रेस्टोरेंट है, मनोरंजन के साधन है या कोई भी जो पब्लिक प्लेस है, सार्वजनिक सुविधाएं तक पहुंचने, इन तक पहुंचे और इनका उपयोग करने के लिए जो चाहे धर्म हो, जाति हो, इनके आधार पे किसी भी व्यक्ति पे कोई प्रतिबंध नहीं लगेगा। ये आर्टिकल 15(1 और 15(2 कहते हैं। फर्स्ट इसका ए करेक्ट आंसर है।
आदिवासी सहकारी विपणन विकास संघ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ट्राइफेड की बात हो रही है। Consider the following statements regarding Tribal Cooperative Marketing Development Federation. ये है ट्राइफेड, ट्राइफेड जो है इसकी फुल फॉर्म क्या है? Tribal Cooperative Marketing Development Federation. TRIFED की स्थापना बहुराज्य सहकारी समिति अधिनियम 1984 के तहत एक राष्ट्रीय स्तर की सहकारी संस्था के रूप में की गई थी। TRIFED was established under the Multi State Cooperative Societies Act 1984 as a national level cooperative body. पहला स्टेटमेंट ये दिया गया है। दूसरा जो स्टेटमेंट है, आदि महोत्सव जो ट्राइफेड की एक पहल है, आदिवासी कारीगरों, शिल्पकारों और महिलाओं को सीधे मार्केट से, बाजार से जोड़ता है। Aadi Mahotsav which is an initiative of this TRIFED connects tribal craftsman, womens etcetera to direct market. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? जो tribal cooperative marketing development society ये है tribal cooperative marketing development federation TRIFED, ये बिल्कुल सही है कि ये उन्नीस सौ चौरासी के तहत एक राष्ट्रीय स्तर की सहकारी संस्था के रूप में स्थापना की गई थी और जो आदि महोत्सव है ये इसकी पहल है इन लोगों को सीधे मार्केट से जोड़ने के लिए। तो सी इसका करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? गैसोलीन की ऑक्टेन रेटिंग को बढ़ाने के लिए उसमें लेड सीसा मिलाया जाता है, जो किसी इंजन के अचानक बंद होने अथवा इंजन में विस्फोट की संभावनाओं को कम करने की ईंधन की क्षमता का माप होता है। सीसे का प्रदूषण भी गैसोलीन का ही परिणाम है, जो कि हाइड्रोकार्बन का मिश्रण है, जिसमें एल्केन्स, साइक्लोएल्केन्स और सुगंधित रसायन शामिल है। क्वेश्चन में सही कौन सा है? गैसोलीन क्या होता है, जिसे पेट्रोल के रूप में भी जाना जाता है और एक कच्चे तेल से बना हुआ होता है गैसोलीन, और एक ज्वलनशील तरल ईंधन है। गैसोलीन की बात कर रहे हैं। गैसोलीन की जो ऑक्टेन रेटिंग को बढ़ाने के लिए इसमें लेड या सीसा मिलाया जाता है, जो किसी भी इंजन के अचानक बंद होने या इंजन में विस्फोट की संभावनाओं को कम करने की इसके जो मेजरमेंट है ईंधन की क्षमता का, ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा जो स्टेटमेंट है, जब किसी इंजन में लेड युक्त गैसोलीन जलता है तो इससे हवा में लेड के कण निष्कासित होते हैं। लेड का प्रदूषण भी गैसोलीन का ही परिणाम है, जो हाइड्रोकार्बन का मिश्रण कहें या जिसमें एल्केन, साइक्लो, साइक्लोएल्केन्स और जो भी कोई सुगंधित रसायन शामिल हैं। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। सी इसका करेक्ट आंसर है।
द्विपक्षीय अभ्यास धर्म गार्जियन निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? ये बायलैटरल है, काफी इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम्स में पूछा गया है ये अभी recently. The bilateral exercise Dharma Guardian is held between which of the following countries? इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा ये आएगा फर्स्ट वन, भारत और जापान के बीच में किया जाता है ये। देखिए धर्म गार्जियन जो है भारत और जापान की जो थल सेना है उनके बीच में सैन्य अभ्यास है, थल सेना के बीच। एक है जिमेक्स, जिमेक्स है ये किसके बीच में है? इंडिया और जापान की जो नौसेना है उनके बीच में है। एक है शिन्यू मैत्री, शिन्यू मैत्री है ये भारत और जापान की जो वायु सीमा है उनके बीच में है। इसके अलावा एक और है वीर गार्जियन, वीर गार्जियन है ये भी भारत और जापान की वायु सीमा के बीच में है। तो मुझे उम्मीद है कि अब भारत और जापान से रिलेटेड कोई भी एक्सरसाइज आएगी तो आप सही करेंगे। धर्म गार्जियन भारत और जापान की थल सेना का है, जिमेक्स भारत और जापान की नौसेना के बीच में है, शिन्यू मैत्री भारत और जापान की वायुसेना के बीच में है, वीर गार्जियन भारत और जापान की वायुसेना के बीच में है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो है first one. Vibrant village programme के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम यह पश्चिमी सीमा पर स्थित गांवों के विकास का ढांचा है। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम इसकी घोषणा की है, जो बजट था 22-23 का, और इसको कब तक कर दिया है? 25-26 तक। इसमें जो नॉर्थ में सीमावर्ती गांव है उनको विकास करने, विकसित करने और ऐसे बॉर्डर के जो विलेज हैं, सीमावर्ती गांव हैं, उनके निवासियों के, वहां के रहने वाले लोगों के जीवन स्तर को बेहतर बनाने के लक्ष्य से ये शुरू की गई है। तो ये पश्चिमी सीमा पे नहीं है, ये जो उत्तरी सीमा पे सीमावर्ती गांव है उन पे है, पश्चिमी सीमा पे नहीं है, ये उत्तरी सीमा पे है।
ये कौशल विकास और उद्यमिता के माध्यम से हब एंड स्पोक मॉडल पर काम करेगा। देखिए इसमें जो आते हैं हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और लद्दाख के एरिया आते हैं। इसमें क्वेश्चन जो ऑप्शन जो सेकंड है ये कह रहा है सामाजिक, इसमें हब एंड स्पोक मॉडल पे काम करेगा, जबकि सामाजिक उद्यमिता को बढ़ावा देना हो, कौशल विकास हो, उद्यमिता के माध्यम से जो युवा और महिलाओं के सशक्तिकरण करना हो, इसी को हब एंड स्पोक मॉडल कहा जाता है। और इसी पे आधारित विकास केंद्र को विकसित, इनके सेंटर्स को विकसित करना है। इनका लोकल लेवल पे हो, सांस्कृतिक हो, पारंपरिक ज्ञान हो या विरासत हो, उस, उसको बढ़ावा देके पर्यटन का लाभ उठाना भी है इसका मकसद, जिसको हम हब एंड स्पोक मॉडल कहते हैं। तो ये स्टेटमेंट सही है, बी इसका करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। निर्यात प्रोत्साहन, आयात प्रोत्साहन को बढ़ावा देना, उत्पादकता और प्रतिस्पर्धात्मकता में सुधार, उपर्युक्त कार्रवाइयों में से कौन सी चालू खाता घाटे को कम करने में मदद करती है? इनमें से कौन सी करती है? देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। निर्यात प्रोत्साहन क्या होता है? एनकरेजिंग एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट को एनकरेज करना। आयात प्रोत्साहन क्या होता है? प्रमोटिंग इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन। उत्पादकता और प्रतिस्पर्धा में सुधार क्या है? इंप्रूविंग प्रोडक्टिविटी एंड कॉम्पिटिटिवनेस। अब बात हो रही है which of the above action can help in reducing the current account deficit. Current account deficit को इनमें से कौन कम करने में मदद करता है? राजकीय घाटा क्या है? इसको हम लास्ट से लास्ट या जो पार्ट था उसमें भी पढ़ा था, मैंने बताया था आपको कि राजकोषीय घाटा सरकार का जो टोटल खर्चा है वो टोटल एक्सपेंडिचर और उसका जो टोटल रेवेन्यू है, अब रेवेन्यू में से आप उधार को छोड़ दीजिए, आप समझिए जो टोटल एक्सपेंडिचर है और जो टोटल रेवेन्यू है इसके बीच का डिफरेंस क्या होता है? राजकोषीय घाटा। लेकिन जो टोटल रेवेन्यू है उसमें से उधार को निकाल दीजिए, वो है राजकोषीय घाटा, करंट अकाउंट डेफिसिट। और जो राजकोषीय घाटा संयुक्त रूप से दोहरा घाटा है जो शेयर बाजार और ये निवेशकों को प्रभावित करता है। इस क्वेश्चन में निर्यात प्रोत्साहन की बात करें तो सीएडी जो है करंट अकाउंट डिफिसिट को कम करने के लिए निर्यात प्रोत्साहन सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है कि आप एक्सपोर्ट बढ़ाइए।
यूरोप में ये काफी चल रहा था, जब अफगानिस्तान में तालिबानी घुसे थे उस टाइम पे यूरोप में ये प्रॉब्लम चल रही थी और वो लोग इसी पे जोर दे रहे थे कि आप अफगानिस्तान की तालिबान की बात मत कीजिए, आप है जो हमसे ट्रेड बढ़ाइए। तो ये उनका तरीका है, ये कम करने का तरीका था। पहला स्टेटमेंट सही है। आयात प्रतिस्थापन को बढ़ावा देना, प्रेजेंट में जो इंपोर्ट की जा रही वस्तुएं हैं उनके घरेलू उत्पादन को प्रोत्साहित करने से भी व्यापार घाटे को कम करने में मदद मिलेगी। जो चीज़ हम इंपोर्ट कर रहे हैं उन चीज़ों को हम यहाँ पे डोमेस्टिक लेवल पे उनका प्रोडक्शन करें या डोमेस्टिक लेवल पे ही हम उनका कोई अल्टरनेटिव ढूंढें, तो इससे भी जो इंपोर्ट है, आयात का जो सब्सटीट्यूट है, ये मिलेगा। उत्पादकता और प्रतिस्पर्धा में सुधार, जो घरेलू अर्थव्यवस्था है, लोकल ये जो घरेलू अर्थव्यवस्था है, इसकी जो प्रोडक्टिविटी है, उत्पादकता और जो कॉम्पिटिटिवनेस है, प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धात्मकता, इसमें सुधार से जो निर्यात बढ़ेगा और जब निर्यात बढ़ेगा तो व्यापार घाटा कम होगा। तीनों ही स्टेटमेंट सही है, करेक्ट आंसर डी है। पेंगोलिन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? पेंगोलिन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा, which of the following about pangolin, pangolin is not correct? वे मृदा को वायु एवं नमी युक्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। They play a vital role in aerating and adding moisture to the soil. Pangolin की सभी प्रजातियां वनस-, वन्यजीवों एवं वनस्पतियों की लुप्त प्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर अभी समय के परिशिष्ट वन से सूचीबद्ध हैं। देखिए ये जो साइट्स जिसकी हम बात करते हैं ये क्या होता है, ये हिंदी में तो ये है, इंग्लिश में इसको बोला जाता है convention on international trade in endangered species. Convention on international trade in endangered species ये है। पेंगोलिन विश्व स्तर पर सबसे अधिक तस्करी किए जाने वाले जंगली स्तनधारियों में से जिनका ज्यादातर यूरोप में व्यापार होता है। Pangolin are among the most trafficked wild mammals globally, trade mostly in Europe. वे प्राथमिक और द्वितीयक उष्णकटिबंधीय वनों सहित आवासों की एक विस्तृत श्रृंखला के अनुकूल है। They are adaptable to a wide range of habitats including primary and secondary tropical forests. इनमें से गलत कौन सा है ये देखना है हमें। क्वेश्चन में पूछा है not correct. Pangolin रात्रिचर स्तनधारी होते हैं जो बिलों को खोदते हैं और चींटी और दीमकों को खाते हैं। पेंगोलिन की बात हो रही है। ये पारिस्थितिकी तंत्र प्रबंधन में ज्यादातर मिट्टी की जो वायु है और नमी है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पहला स्टेटमेंट सही है। पेंगोलिन अपने ये अनोखा रूप होता है, इसके लिए जाना जाता है। उनके पास है जो केराटिन के बने सल्क होते हैं जो इनके पूरे शरीर को ढकते हैं। तो यह आपको ध्यान रखना है, पेंगोलिन के किसके बने होते सल्क होते हैं, केराटिन। खतरे की स्थिति में ये क्या करते हैं, स्वयं की सुरक्षा के लिए गेंद की भांति रोल हो जाते हैं। पेंगोलिन विश्व स्तर पर सबसे अधिक तस्करी किए जाने वाले जंगली स्तनधारियों में से है, जिनका व्यापार ज्यादातर एशिया में होता है, जहां इनके जो सल्क हैं इनका उपयोग औषधि में या फिर उनके मांस को ज्यादा स्वादिष्ट माना जाता है, ऐसा कहा जाता है। तो सी ये है गलत स्टेटमेंट है, यूरोप में नहीं एशिया में सबसे ज्यादा होता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। वाष्पशील पदार्थ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कौन सा है। वाष्पशील पदार्थ वे पद वे तत्व अथवा यौगिक होते हैं जो अपेक्षाकृत कम तापमान पे ठोस या जो लिक्विड अवस्था है उसमें ये वाष्प में परिवर्तित हो जाते हैं। और सबसे आम जो कार्बनशील या वाष्पशील जो कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, अमोनिया है, हाइड्रोजन है या मीथेन, सल्फर डाइऑक्साइड या वाटर की बात करें तो पहला स्टेटमेंट जो कह रहा है वाष्पशील तत्व अथवा यौगिक होते हैं जो ठोस या तरल अवस्था में अपेक्षाकृत उच्च तापमान पर वाष्प में परिवर्तित हो जाते हैं। ये तत्व अथवा यौगिक होते हैं जो अपेक्षाकृत उच्च नहीं कम तापमान पे ठोस या तरल अवस्था में वाष्पीकृत होते हैं, तो ये लो टेम्परेचर आएगा। गैर वाष्पशील पदार्थों की तुलना में इनके पदार्थ आमतौर पर अत्यधिक ज्वलनशील होते हैं। अभी रिसेंटली जो रिसर्च जो अध्ययन है उसके अकॉर्डिंग कुछ प्रसिद्ध जो वाष्पशील पदार्थ हैं आंतरिक सौर प्रणाली से परे जो उत्पन्न हो सकते हैं, जैसे कि जस्ता है। जस्ता एक वाष्पशील पदार्थ है जो बाह्य सौर मंडल में क्षुद्र ग्रह बेल्ट के बाहर ये उत्पन्न होता है। गैर वाष्पशील पदार्थों की तुलना में इनके जो आमतौर पे अत्यधिक ज्वलनशील होते हैं, तो ये स्टेटमेंट सही है।
भुगतान एग्रीगेटर्स के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भुगतान एग्रीगेटर क्या होता है? भुगतान एग्रीगेटर या भुगतान गेटवे एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है। इसके स्टेटमेंट देख लेते हैं सही कौन सा है। भुगतान एग्रीगेटर ऐसी कंपनी है जो ग्राहक और व्यापारी के बीच मध्यस्थ के रूप में कार्य करके ऑनलाइन भुगतान की सुविधा प्रदान करती है। पहला स्टेटमेंट सही है क्योंकि भुगतान एग्रीगेटर मध्यस्थ हैं जो कई व्यापारियों को अलग-अलग भुगतान प्रोसेस करने से जोड़ने के लिए एक मंच प्रदान करते हैं। तो भुगतान एग्रीगेटर्स क्या है? ये कंपनियां हैं जो ग्राहक और व्यापारी के बीच में मीडिएटर के रूप में काम करते हैं और उनको ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा प्रदान करते हैं। पेमेंट गेटवे एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जो ऑनलाइन स्टोर या मर्चेंट को पेमेंट प्रोसेसर से जोड़ता है, जिससे मर्चेंट को ग्राहक से भुगतान स्वीकार करने की अनुमति मिलती है। दूसरा स्टेटमेंट सही है क्योंकि जो भुगतान गेटवे कहें या पेमेंट गेटवे कहें एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जो एक ऑनलाइन स्टोर या कोई भी जो मर्चेंट है उनको भुगतान प्रोसेसर से जोड़ता है, जिससे व्यापारी को ग्राहक से भुगतान स्वीकार करने की अनुमति प्रदान करता है। ये सही है। भुगतान गेटवे की पेशकश करने के लिए भुगतान एग्रीगेटर्स को आरबीआई द्वारा अनुमति प्राप्त नहीं है। हालाँकि भुगतान एग्रीगेटर्स द्वारा भुगतान गेटवे प्रदान किया जा सकता है और भुगतान एग्रीगेटर और भुगतान गेटवे के बीच मेन डिफरेंस ये है कि भुगतान एग्रीगेटर जो है वो वित्त का प्रबंध करता है, जबकि भुगतान गेटवे ये टेक्नोलॉजी का प्रदान करता है और इनको अनुमति प्राप्त नहीं है, ऐसा नहीं है। एरो इंडिया 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये काफी चर्चा में रहा था, काफी सक्सेस रहा था Aero India. With reference to Aero India 2023, consider the following statements. Aero India 2023 की थीम आत्मनिर्भर भारत, एरोस्पेस उद्योग में भारत को आत्मनिर्भर बनाना है। सही पूछा गया है। The theme of Aero India 2023 is Atmanirbhar Bharat, making India self reliant in aerospace industry. Aero India 2023 में केवल भारतीय विमानों पर स्तर स्थिर प्रदर्शन और लड़ाकू विमानों और हेलीकॉप्टरों का उड़ान प्रदर्शन दिखाया गया। Aero India 23 features a static display of Indian aircraft only and flying display of fighter planes and helicopters. दोनों में से सही कौन सा है ये पूछा गया है। पहले स्टेटमेंट की बात करते हैं। जो एरो इंडिया 2023 है इसका आयोजन हुआ था 13 टू 17 फेब को 2023 में, और कहाँ पे हुआ है ये? ये लंका बेंगलुरु के पास में वायुसेना स्टेशन है, येलहंका यहाँ पे हुआ है, बेंगलुरु में है। रक्षा मंत्रालय ने ये बहुत बड़ा आयोजन किया था जिसमें 98 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। और जो 2023 की थीम थी वो थी the runway to a billion opportunities. आत्मनिर्भर भारत इसकी थीम नहीं थी, the runway to a billion opportunities इसकी थीम थी। और इसका मुख्य उद्देश्य एरोस्पेस और रक्षा क्षमताओं में भारत की वृद्धि को प्रदर्शित करना था। तो पहला स्टेटमेंट सही नहीं है। और दूसरा स्टेटमेंट कि इसमें केवल भारतीय विमानों का ही 98 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है, इसमें आ, कई विदेशी विमानों का भी प्रदर्शन किया गया है, तो ये भी गलत है। भारत में सीलबंद कवर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सीलबंद कवर न्यायशास्त्र की अवधारणा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Regarding to the concept of sealed cover jurisprudence in India, consider the following statements. यह उस प्रथा को संदर्भित करता है जहां गोपनीय जानकारी न्यायालय में एक सीलबंद कवर में प्रस्तुत की जाती है। It refers to practice where confidential information is submitted in a sealed envelope to the court. यह न्यायालय को गोपनीयता बनाए रखने हेतु संवेदनशील जानकारी पर विचार करने की अनुमति देता है। It allows the court to consider sensitive information while maintaining confidentiality. सीलबंद कवर का उपयोग आपराधिक मामलों तक ही सीमित है। The use of sealed cover is limited to the criminal cases. Correct कौन सा है? करेक्ट पूछा है। देखिए ये चर्चा में क्यों है, आपने थोड़े टाइम पहले सुना होगा, अब तो खैर लग नहीं रहा है, अब तो कुछ ना कुछ थोड़ा शांति है, बाकी कल का पता नहीं। थोड़े टाइम पहले जुडिशरी और गवर्नमेंट इनके बीच में काफी चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने लिस्ट भेजी थी कि आप इन जजेस को अपॉइंट कीजिए। गवर्नमेंट ने उनमें से कुछ का ऑब्जेक्शन किया था। और गवर्नमेंट जो, देखिए ये जुडिशरी का जो अपॉइंटमेंट होता है इसका काफ़ी लंबा कॉम्प्लिकेट प्रोसेस होता है, इसमें एजेंसीज की जांच भी शामिल होती है, चाहे वो इंटेलिजेंस एजेंसीज हो उनकी जांच होती है शामिल। तो अब देखिए गवर्नमेंट का कहना है कि जहां इंटेलिजेंस एजेंसी जांच करती है वो एक सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है, किसी हद तक ये बात सही भी है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जो जांच है वो ही हमने सार्वजनिक की। इसमें क्या हुआ था कि एक जज था, मुझे नहीं पता उसका अपॉइंटमेंट शायद नहीं किया है सुप्रीम कोर्ट में, उनका कुछ जेंडर इश्यू था, वो गे थे शायद, तो उनको लेकर कुछ इंफॉर्मेशन थी। जब गवर्नमेंट ने उनका अपॉइंटमेंट नहीं किया या ऑब्जेक्शन किया तो सुप्रीम कोर्ट ने जो आईबी की रिपोर्ट वगैरह थी या जो गवर्नमेंट ने रिपोर्ट दी थी, उस रिपोर्ट को सुप्रीम कोर्ट ने अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर दिया। वहाँ से इनके प्रॉब्लम शुरू हुई कि भाई आपने इतनी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन कैसे, क्योंकि उसमें और भी कई इंफॉर्मेशन थी। अब सुप्रीम कोर्ट का अपना पक्ष है, गवर्नमेंट का अपना पक्ष है, तो वहाँ से ये सीलबंद, और कई मामलों में देखने को मिलता है कि सुप्रीम कोर्ट है जो परमिशन दे देता है कि ठीक है आप सील्ड कवर लिफाफे में दे दीजिए, कई बार सुप्रीम कोर्ट मना कर देता है। तो ये कई बार किसी जज के दिमाग पे भी डिपेंड करता है, कई बार कानून भी, भी इसकी परमिशन देता है, ऐसा है। तो वहाँ से एक क्वेश्चन है, सीलबंद कवर है, सही कौन सा है? यह उस प्रथा को संदर्भित करता है जहाँ गोपनीय जानकारी न्यायालय में एक सीलबंद कवर में प्रस्तुत की जाती है। यह बिल्कुल सही है, जिसमें न्यायालय को गोपनीयता बनाए रखने हेतु संवेदनशील जानकारी पर विचार करने की अनुमति मिलती है। और यह प्रथा आपराधिक मामलों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि जो दीवानी मामले हैं उनमें भी इसका उपयोग किया जा सकता है। पहला स्टेटमेंट ये सही है, दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, तीसरा स्टेटमेंट सही नहीं है, क्योंकि इसमें कहा है कि आपराधिक, ऐसा नहीं है कि जो कॉन्फिडेंशियल संवेदनशील जानकारी है ये आपराधिक मामलों में ही होती है, ये दूसरे मामलों में भी होती है। पारदर्शिता की आवश्यकता और गोपनीयता बनाए रखने की आवश्यकता को संतुलित करने हेतु सीलबंद कवर का उपयोग भारतीय न्याय शास्त्र में एक महत्वपूर्ण उपकरण है। इसका उपयोग है अक्सर उन मामलों में किया जाता है जहां पर राष्ट्रीय सुरक्षा या अन्य संवेदनशील मुद्दे शामिल होते हैं, जैसे कि डिफेंस डील से संबंधित हो गए या कोई फिर राज्य के रहस्यों से संबंधित जांच या कोई सार्वजनिक हित के मुद्दे हों, इस तरीके से होते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर आएगा, पहला और दूसरा सही है, ए इसका करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? डॉल्फिन द्वारा इकोलोकेशन का उपयोग उच्च आवृत्ति अनुप्रस्थ तरंगों का उत्सर्जन करके वस्तुओं का पता लगाने हेतु किया जाता है। दूसरा जो है अंतः जल शोर उत्सर्जन, under water noise emission, dolphin में स्थायी श्रवण हानि का कारण बन सकता है। श्रवण ये सुनने से संबंधित है। देखिए जो इकोलोकेशन है ये एक जैविक प्रक्रिया है जिसका यूज डॉल्फिन हो, व्हेल हो, चमगादड़ हो, ये कुछ जानवरों द्वारा जो ध्वनि तरंगे हैं उनका यूज करके और अपने परिवेश का पता लगाने या फिर नेविगेट करने के लिए किया जाता है, जो एक अनुदैर्ध्य तरंग है, ना कि अनुप्रस्थ तरंग। पहला स्टेटमेंट गलत है।
अंडर वाटर नॉइज इमिशन की बात हो रही है तो जो अंतर्जल शोर उत्सर्जन है, बॉटल नोज, डॉल्फिन या मैग मैनेटीज है, पायलट व्हील है, सील है, स्पर्म व्हील है, ये जैसे स्तनधारियों के जीवन हेतु ये खतरा पैदा कर रहा है और डॉल्फिन में अस्थायी या स्थायी श्रवण हानि का कारण बन सकता है, जो नेविगेट करने और उसके आहार से संबंधित उसकी जो कैपेसिटी है उसको प्रभावित कर सकता है। ये स्टेटमेंट सही है। दल बदल विरोधी कानून के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दल बदल एंटी डिफेक्शन लॉ, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची जिसे दल बदल विरोधी कानून के रूप में जाना जाता है, टेंथ शेड्यूल की बात हो रही है, इसको ninety first constitutional amendment act 2003 में जोड़ा गया था। सही कौन सा है? दल बदल के आधार अयोग्यता पर अध्यक्ष सभापति का निर्णय अंतिम होता है और वह न्यायिक समीक्षा के अधीन नहीं होता है। सही कौन सा है? देखिए जो टेंथ दल बदल, ये जो एंटी डिफेक्शन लॉ है, ये प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी के टाइम पे लाया गया था 1985 में, और ये नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट नहीं था, ये था फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, बावनवा संविधान संशोधन था ये। इक्यानवेवां जो संविधान संशोधन अधिनियम है 2003, उसने इसे बदल दिया और अब किसी दल के कम से कम दो तिहाई सदस्यों को विलय के पक्ष में होना चाहिए ताकि कानून की नजर में इसकी वैधता हो। देखिए मैं आपको बताता हूं, पहले ऐसा दल बदल कानून है ये anti defection law Rajiv Gandhi ji उन्नीस सौ पिचासी में बावनवां संविधान संशोधन करके लाए थे। फिर इसमें इक्यानवेवां जो संविधान संशोधन हुआ है ये 2003 में किया गया है। अब इसमें क्या कर दिया कि कोई भी विलय कर रहा है, कोई भी दल किसी दूसरे पार्टी में विलय कर रहा है तो उसके दो तिहाई सदस्य तो कम से कम उनमें विलय किया जाए। अभी मैं आपको बताता हूं, राजस्थान में 99 सीटें थी कांग्रेस पार्टी की, 2000 विधानसभा सीटें हैं, 200 सॉरी, अभी खैर डिस्ट्रिक्ट बढ़ा दिए हैं, नए जिले बना दिए हैं कुछ, तो हो सकता है आने वाले चुनाव में 200 से बढ़ जाए। अभी प्रेजेंट में 200 हैं, जो 2018 में चुनाव हुए थे उसकी बात कर रहे हैं। अभी अक्टूबर नवंबर में फिर इलेक्शन होंगे, तो 200 में से जीतने के लिए 101 चाहिए थे, लेकिन कांग्रेस पार्टी के पास 99 थे और बीजेपी के पास 70 प्लस थे कुछ, 75 76 कुछ। तो कांग्रेस के पास बहुमत पूरा नहीं था जिस दिन इलेक्शन रिजल्ट आया। एक बहुजन समाजवादी पार्टी है मायावती जी की, इनकी पार्टी के कुछ मेंबर थे, उनके लोगों को और ऐसे मिला के ज्यादातर उनकी जो मेजोरिटी थी उनको मिला के और फिर कांग्रेस में गहलोत साहब की पार्टी में मिलकर फिर ये सरकार बनी थी। तो मैं ये क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इस पार्टी के दो तिहाई लोग मिल गए थे तो ये पूरी पार्टी खत्म हो गई राजस्थान से। फिर उस इसमें कांग्रेस में मिल गई। इसलिए ये किया इक्यानवें संविधान संशोधन में कि कोई दूसरी पार्टी में मिल रहा है तो उसके दो तिहाई, तो जो पार्टी अगर मिलना चाह रही है तो उसके दो तिहाई। अभी महाराष्ट्र में देख लीजिए आप, जीते हुए चुने हुए की बात हो रही है, ऐसा नहीं इलेक्शन लड़े जितने जिनका दो तिहाई, जितने चुन के आए हैं उनका दो तिहाई। महाराष्ट्र में भी जो शिवसेना है उसका यही हुआ है टू थर्ड का, ताकि आपको कानून के न्यायिक समीक्षा के अधीन उसमें है जो कानून की नजर में आपकी वैधता हो। पहला स्टेटमेंट सही नहीं है। दल बदल के आधार पर अयोग्यता अध्यक्ष सभापति का निर्णय अंतिम होता है। दल बदल के आधार पर जो अयोग्यता के प्रश्नों पर निर्णय सदन के सभापति या अध्यक्ष द्वारा ही लिया जाता है, जो न्यायिक समीक्षा के अधीन होता है। ये स्टेटमेंट भी गलत है। हालांकि जो दल बदल का अधिकार है वो कौन करेगा, चेयर, अध्यक्ष या सभापति करेगा, लेकिन वो ज्यूडिशियल रिव्यू हो सकता है उसका, सुप्रीम कोर्ट उसका रिव्यू कर सकता है। दोनों ही गलत है। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जो यूनाइटेड नेशन की इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है उसके संदर्भ में बात हो रही है। सही कौन सा है? सदस्यों का चुनाव संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किया जाता है। ये बात देखिए, जो संयुक्त राष्ट्र का इकोनॉमिक और सोशल परिषद है, आर्थिक और सामाजिक परिषद, ये 95 उनका जो चार्टर है 1945 का संयुक्त राष्ट्र का, उसके तहत लाया गया है। इसमें अभी प्रेजेंट में 54 मेंबर है। मैं बात कर रहा हूं संयुक्त राष्ट्र का जो आर्थिक और सामाजिक परिषद है, इसमें चौवन सदस्य हैं जो संयुक्त राष्ट्र महासभा चुनती है इनको तीन साल के लिए, तीन साल के कार्यकाल के लिए चुने जाते हैं। तो इनका चुनाव यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली द्वारा किया जाता है, ये बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट है कि सतत विकास के लिए वैश्विक महत्व के विषय पर अपने कार्य की वार्षिक संरचना करती है। हर साल जो इकोनॉमिक सोशल काउंसिल है ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए ग्लोबल गुड इंपॉर्टेंस के जो सब्जेक्ट हैं उन पे ये हर साल ये संरचना इसकी होती है। वर्ल्ड बैंक ग्रुप और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इसके दायरे में है। इसके दायरे में कौन-कौन है? जो इकोनॉमिक सोशल काउंसिल है इसके दायरे में I L O है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है, खाद्य और कृषि संगठन F A O, food and agriculture organisation, United Nation का जो ये वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन जो है जिसको हम यूनेस्को कहते हैं, ये भी इसमें आता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो। ब्रेटन वुड ट्विंस, ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में, ब्रेटन वुड ट्विंस किसे कहा जाता है? वर्ल्ड बैंक और जो आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, इनको ब्रेटन वुड ट्विंस कहा जाता है, ये इसके दायरे में है। इसके अलावा आप बात करेंगे तो यूनिसेफ भी इसमें है, जो संयुक्त राष्ट्र बाल कोष है, ये सभी इसके दायरे में आते हैं। डी इसका सही आंसर है। सरकारी प्रतिभूतियों जी सेक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर कथनों पर विचार कीजिए। सरकारी प्रतिभूतियां भूतियों या जी सेक जिसे कहा जाता है, राज्य सरकारों द्वारा जारी किए जाते हैं। सही कौन सा नहीं है, गलत कौन सा है, ये पूछा गया है। ये राज्य सरकारों द्वारा जारी किए जाते हैं, ये गलत है, क्योंकि ये जो जी सेक है ये केंद्र सरकार या राज्य सरकार दोनों में से कि कोई भी जारी कर सकता है। जी सेक एक वर्ष या उससे अधिक की मूल परिपक्वता वाली अकाल्पनिक प्रतिभूतियां हैं। ये आमतौर पर सरकारी बॉन्ड कहें या जो प्रतिभूतियां हैं एक वर्ष या उससे अधिक के लिए होती है, ना कि। और एक इसमें है जो ये जो जारी की जाती है ये तीन अवधियों में जारी की जाती है, एक वर्ष के लिए नहीं, तीन तीन अवधियों में होती है ये जो जी सेक है, नाइन डेज के लिए, इसके अलावा 182 डेज के लिए जी सेक की बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी ये जो है, और एक होती है 364 डेज के लिए। तो जो कहा गया है कि एक वर्ष या उससे ज्यादा, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। जी सेक में डिफॉल्ट का कोई जोखिम नहीं होता है और इसे जोखिम मुक्त गिल्ट एज इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। जी सेक में जो व्यावहारिक रूप से डिफॉल्ट का कोई जोखिम नहीं होता है, इसलिए इसको जोखिम मुक्त गिल्ट एज इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। गिल्ट एज क्या है? गिल्ट एज सिक्योरिटीज जो उच्च श्रेणी के जो निवेश बॉन्ड है, जो सरकार या बड़े निगमों द्वारा जो धन उधार लेने के साधन के रूप में पेश किए जाते हैं, वो गिल्ट एज होता है। तो ये स्टेटमेंट सही है। गलत पूछा है तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट गलत है। देखिए, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। रेगुलर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ मिलते रहेंगे। आपको कहीं भी Current Affairs के लिए जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप सीरियसली तैयारी कर रहे हैं अपने एग्जाम की। भारतीय पशुधन क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
पिछले छह वर्षों में भारत में पशुधन क्षेत्र में लगभग साढ़े सात परसेंट की वृद्धि हुई है, सही पूछा गया है। पिछले छह साल की बात करें तो जो अभी डेटा है इक्कीस वाला, 2021 का, तो देखिए भारत का जो पशुधन है ये 2014-15 में कितना था, 2014-15 में था ये लगभग 24%, 24% था। और अभी जो 2021-22 का है उसमें ये ये बढ़ के और 30% हो गया है, 30.1% हो गया है। तो ये स्टेटमेंट सही है, लगभग साढ़े सात परसेंट की वृद्धि हुई है इसमें। एक्चुअल जो है ये 7.9 है अभी। हाल ही में आईसीएआर ने महाराष्ट्र के कथानी मवेशियों को पशुधन प्रजातियों की एक नई नस्ल के रूप में पंजीकृत किया है। अभी जो आईसीएआर है उसने पशुधन प्रजातियों की 10 नई नस्लों को पंजीकृत किया, रजिस्टर किया है, 10 नई नस्लें। इससे जनवरी 2023 तक जो देसी नस्लें हैं उनकी संख्या 212 हो गई है। जो अभी डेटा है 212 हो गई है। स्वदेशी पशुधन प्रजातियों की 10 जो नस्लें हैं वो आप याद रख सकते हैं, या फिर आप जो MYUPSC डॉट कॉम पे जाके आप पेज नीचे स्क्रॉल करेंगे होम पेज, तो वहाँ आपको Telegram का लिंक मिल जाएगा। Telegram पे जाके भी ये पीडीएफ वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ कंप्लीट होता है, उसके नेक्स्ट डे आपको पीडीएफ वहाँ मिल जाता है। तो आप यहाँ एक बार समझ लीजिए, पीडीएफ को पढ़ लेते हैं तो आपका रिवीजन हो जाता है। अदरवाइज आप डायरेक्ट पीडीएफ को पढ़ेंगे तो उतना आपको एक बार और पढ़ना पड़ेगा उसको। अभी जो 10 नई नस्लें हैं महाराष्ट्र की है कथानी मवेशी। ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में कि ये किससे संबंधित है। कथानी मवेशी किस राज्य की है? महाराष्ट्र की। सांचोरी मवेशी राजस्थान की है। मासिलम मवेशी ये मेघालय की है। पूर्णा थाड़ी भैंस है महाराष्ट्र की है। सोजत की बकरी सोजत राजस्थान में है, सिटी है एक करौली है, डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान में। गुजर बकरी है ये राजस्थान में है। बांदा सुअर है ये झारखंड का सुअर है, बांदा सुअर। मणिपुरी जो काला सुअर है ये मणिपुर का है। और एक वाक चंबल चंबिल सुअर है ये मेघालय का है। तो ये आपको स्पेशल जो ध्यान रखने हैं दो तीन, एक तो कथानी मवेशी महाराष्ट्र की, सांचौर राजस्थान में सिटी है, सोजत राजस्थान में सिटी है, करौली राजस्थान में है और गुजरी बकरी है राजस्थान की है। तो कथानी मवेशी महाराष्ट्र, मासिलम मेघालय। इसके अलावा मेघालय की एक और आपको याद रखनी है वाक चंबिल सुअर। ये चंबिल के नाम से आप है जो राजस्थान मध्य प्रदेश कर देंगे, ये मेघालय का है।
ये दस हैं। सो ये स्टेटमेंट भी सही है, दोनों ही सही है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमन कथनों पर विचार करना है और उपर्युक्त अधिनियमों में से किसके तहत शेयर बाजारों को विनियमित किया जाता है, यह बताना है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम में सेबी की बात हो रही है, उन्नीस सौ बानवे सेबी अधिनियम, प्रतिभूति संविदा अधिनियम S C R A उन्नीस सौ छप्पन, कंपनी एक्ट दो हजार तेरह, निक्षेपागार अधिनियम, निपेक्ष निक्षेपागार अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे। ये पूछा है कि इनमें से जो किसके तहत शेयर बाजारों को विनियमित किया जाता है। देखिए, शेयर बाजार सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाली कंपनियों में जो इक्विटी शेयर हैं, इक्विटी शेयरों के बाजार हेतु जो खरीद और बिक्री विक्रेता है, खरीदार हो या विक्रेता हो, उनको एक साथ लाते हैं शेयर बाजार। शेयर बाजार क्या है, एक मुक्त व्यापार अर्थव्यवस्था के घटक है, क्योंकि वो निवेशक व्यापार और पूंजी के आदान प्रदान हेतु लोकतांत्रिक पहुंच को सक्षम बनाते हैं। अब जो नियमन हेतु कानून है, शेयर बाजार में जो नियमन है उसका तहत जो कानून है सेबी है, बिल्कुल ये 1992 का है। एस सी आर ए है ये उन्नीस सौ छप्पन का है, कंपनी एक्ट दो हज़ार तेरह का है और ये निक्षेपागार अधिनियम 1996 का। ये सभी सही है, आप जरूर ध्यान रखिएगा, ये मैचिंग में पूछ लिए जाते हैं कहीं। रोडोड्रैगन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रोडोड्रैगन क्या है? केवल दक्षिण एशिया में पाए जाने वाले फूलों के पौधों की एक प्रजाति है। क्वेश्चन में सही पूछा है। रोडोड्रैगन फूलों की जो पौधों की प्रजाति है, इसमें लगभग एक हजार प्रजातियां शामिल है रोडोड्रैगन में, और ये मेनली एशिया, नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के एरिया के साथ जो साउथ ईस्ट एशिया है या नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया है, इसके जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है या समशीतोष्ण क्षेत्र है वहां पाए जाते हैं। तो पहला जहां केवल लग गया, केवल दक्षिण एशिया में ऐसा नहीं है। जो रोडोड्रैगन है ये उत्तरी अमेरिका, यूरोप इनमें पाए जाते हैं। इनमें गहरे रंग के फूल होते हैं और बगीचों तथा उद्यानों में सजावटी पौधों के रूप में काफी प्रचलित है, ये सही है। कई प्रजातियां बगीचों और पार्कों में इनके बड़े आकार और चमकीले रंग के कारण ये लोकप्रिय जो सजावटी पौधों के रूप में भी लगाए जाते हैं। रोडोड्रैगन आर्बोरेटम नागालैंड का राज्य फूल है। भारत में गुलाबी जो रोडोड्रैगन है हिमाचल प्रदेश का राज्य फूल है।
जबकि जो रोडोड्रैगन आर्बोरेटम है ये नागालैंड का राज्य फूल है और उत्तराखंड का आधिकारिक राज्य वृक्ष भी है। आप ये ध्यान रखिएगा। गुलाबी रोडोड्रैगन है हिमाचल प्रदेश का राज्य फूल है, जबकि आर्बोरेटम नागालैंड का राज्य फूल है और ये जो आर्बोरेटम है ये उत्तराखंड का आधिकारिक राज्य वृक्ष भी है। सही पूछा है, दोनों और तीनों सेकंड एंड थर्ड ये करेक्ट है। डीप सी माइनिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। डीप सी माइनिंग क्या है? डीप सी माइनिंग 1000 मीटर के नीचे गहरे समुद्र तल से खनिजों को पुनः प्राप्त करने की प्रक्रिया है। डीप सी माइनिंग से तात्पर्य इसका अर्थ जो होता है वो होता है 200 मीटर, 200 मीटर से नीचे गहरे समुद्र तल से खनिज निकालने की जो प्रक्रिया है, जो कुल समुद्री तल के 2/3 जो है हिस्सा उसको कवर करता है। तो पहला स्टेटमेंट सही पूछा है और पहला स्टेटमेंट गलत है। 1000 नहीं है, 200 है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर निगरानी और अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन जो आईएमओ है द्वारा विनियमित है। देखिए, गहरे समुद्र में खनिज संसाधनों से संबंधित जो भी गतिविधियां हैं उनकी निगरानी के लिए सामु-, सामुद्रिक कानून पर एक यूनाइटेड नेशन का अभी ये कन्वेंशन है, UNCLOS, ये ओशियंस पे है और इसके एक, ए, इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी भी है, इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। कावेरी नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कावेरी रिवर की बात हो रही है, महाराष्ट्र में नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। सही पूछा है। देखिए, तमिल में कावेरी को कहा जाता है पोन्नी। दक्षिण भारत की एक पवित्र नदी है और इसका जो, अ, ओरिजिन है, ये जो उद्गम है इसका दक्षिण पश्चिमी कर्नाटक राज्य में जो वेस्टर्न घाट है, पश्चिमी घाट में जो ब्रह्मगिरी की पहाड़ी है वहां से होता है। कर्नाटक और तमिलनाडु राज्य की जो सीमा है उस पे ये साउथ ईस्ट दिशा में बहती है। फिर ये नदी, ए, ईस्टर्न घाट पे जो बड़े झरने हैं उनकी एक सीरीज के माध्यम से नीचे उतरती है और पुडुचेरी में बंगाल की खाड़ी में गिरती है। पहला स्टेटमेंट सही नहीं है। महाराष्ट्र के में नासिक के पास से नहीं निकलती, कहाँ से निकलती है? कर्नाटक से निकलती है। कर्नाटक में भी साउथ वेस्ट कर्नाटक से, और साउथ वेस्ट, वेस्ट कर्नाटक में जो वेस्टर्न घाट है वहां से, वेस्टर्न घाट में भी जो ब्रह्मगिरी की पहाड़ी है वहां से निकलती है। सहायक नदियां अर्कवती, हेमवती, लक्ष्मण तीर्थ और तीस्ता है।
देखिए अर्कवती, हेमवती, लक्ष्मण तीर्थ ये तो सही है, लेकिन तीस्ता जो है ये तीस्ता ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्र रिवर की, तो ये स्टेटमेंट भी सही नहीं है। क्वेश्चन में पूछा है सही कौन सा है, दोनों ही सही नहीं है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार तंत्रिका विकासात्मक विकारों के समूह के लिए एक शब्द है, ये स्टेटमेंट सही है। ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर एक मानसिक मंदता है क्योंकि ऑटिज्म पीड़ित लोग कला, संगीत, लेखन आदि क्षेत्रों में कौशल नहीं दिखा सकते। ऐसा नहीं है, ये एक जटिल मानसिक विकलांगता है जो किसी व्यक्ति के जीवन के पहले तीन वर्षों के दौरान ही दिखाई दे जाती है। ये ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार जो है, और इसमें व्यक्तियों में बौद्धिक कामकाज का अंतर परिवर्तनशील होता है, तो ये दूसरा जो स्टेटमेंट है ये सही नहीं है। वोस्ट्रो खातों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आजकल सबसे ज्यादा चर्चा में यही टर्म है वोस्ट्रो अकाउंट, चाहे श्रीलंका हो रशिया हो, ये काफी खोल रहे हैं। वोस्ट्रो खाता वह होता है जिसमें घरेलू बैंक विदेशी बैंकों के लिए घरेलू मुद्रा रखते हैं। घरेलू बैंक क्या करते हैं, इसका उपयोग अपने ग्राहकों को अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग सेवा प्रदान करने के लिए करते हैं जिनकी वैश्विक बैंकिंग जरूरत है। तो ऐसा नहीं है कि एक बैंक द्वारा दूसरे बैंक में खोला जाता है क्योंकि इनकी विदेश में कोई शाखा नहीं होती है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है। नोस्ट्रो खाता एक बैंक द्वारा दूसरे बैंक में रखा जाता है, ग्राहकों को बैंक के खाते में दूसरे बैंक में पैसा जमा कराने की अनुमति देता है। इसका उपयोग अक्सर जब किया जाता है जब किसी बैंक की विदेश में कोई शाखा नहीं होती, उसको बोला जाता है नोस्ट्रो। वोस्ट्रो नहीं बोलते उसको, नोस्ट्रो बोला जाता है। अधिकृत बैंक द्वारा एक ही देश के विभिन्न बैंकों में कई वोस्ट्रो खाते खोल सकते हैं, ये बिल्कुल सही है। घरेलू बैंक ये सुनिश्चित करता है, क-, क-, करने तो वो जिम्मेदार है क्योंकि स-, जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है उसकी उच्च जोखिम या गैर सहकारी जो सूची है उसमें वो देश नहीं होना चाहिए पहला तो, और दूसरा जो अधिकृत बैंक है एक ही देश के कई बैंकों में कई वोस्ट्रो अकाउंट खोल सकते हैं। रशिया श्रीलंका के काफ़ी वोस्ट्रो अकाउंट खोले गए हैं अभी हाल ही में यहाँ आरबीआई के साथ, एसबीआई के साथ और भी कई बैंकों के साथ। एस्ट्रोसेट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
ये जीवित जीवों पर सूक्ष्म गुरुत्व के प्रभावों का अध्ययन करने के लिए नासा द्वारा लॉन्च किया गया एक उपग्रह है। देखिए एस्ट्रोसैट क्या है, भारत का ये पहला मल्टी वेवलेंथ स्पेस टेलीस्कोप है। एस्ट्रोसैट भारत का पहला multi wavelength space telescope AstroSat है, एस्ट्रोसैट है, जिसमें पांच टेलीस्कोप लगे हुए हैं, जो क्या करता है, दृश्य, निकट की पैराबैंगनी, दूर का पैराबैंगनी, सॉफ्ट x ray, hard x ray, इस तरह के कई तरंग दैर्ध्य के माध्यम से एक साथ निरीक्षण करता है। तो ये नासा का नहीं है, ये भारत का है, इसरो का है। इसे नियर अर्थ इक्वेटोरियल ऑर्बिट में लॉन्च किया गया था, ये सही है। इसको इसरो ने नियर अर्थ इक्वेटोरियल ऑर्बिट में लॉन्च किया गया था, तो ये स्टेटमेंट सही है। सकल घरेलू जलवायु जोखिम रैंकिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह cross dependency initiative, cross dependency initiative द्वारा प्रकाशित किया गया है, ये सही है। ये जोखिम वाले प्रांतों में लद्दाख एकमात्र भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश है। देखिए जो क्रॉस डिपेंडेंसी इनिशिएटिव है, इसमें भारत के 50 उच्च जोखिम वाले जो राज्यों में से 9 राज्य, मतलब भारत के जो 50 जोखिम वाली जगह हैं उनमें से 9 राज्य हैं उनमें है, 9 राज्यों में 50 ऐसे एरियाज हैं या डिस्ट्रिक्ट हैं। तो ये 9 राज्य कौन से हैं जहाँ पे सकल घरेलू जलवायु जोखिम ज्यादा है? पंजाब है, बिहार है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है, राजस्थान है, तमिलनाडु है, गुजरात है, केरल है और आसाम है। दूसरा स्टेटमेंट गलत है। ये जो एक्सडीआई है, क्रॉस डिपेंडेंसी इनिशिएटिव, ये ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है जो क्षेत्रों, बैंक और कंपनियों के लिए जलवायु जोखिम विश्लेषण में विशेषज्ञ रखता है। किस संगठन ने न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए सामाजिक न्याय का घोषणा, न्याय पर घोषणा का समर्थन किया? इसका जो करेक्ट आंसर आएगा, देखिए ये है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 20 फरवरी को सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है, विश्व सामाजिक न्याय दिवस। इसमें जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है उसने 2007 में निर्धारित किया था कि हर साल 20 फरवरी को विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाएगा। 2008 में जो आईएलओ है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इसने समान वैश्वीकरण के लिए सामाजिक न्याय पर एल जो आईएलओ है इसकी घोषणा की थी इस और महासभा का समर्थन किया था।
सी इसका करेक्ट आंसर है। जादुई पिटारा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। <clears throat> ये बच्चों के लिए खेल आधारित शिक्षण प्रणाली है, ये सही है। इसमें केवल खिलौने पहेलियां केवल आ गया, ये सही नहीं है कि इसमें केवल खिलौने पहेलियां फ्लैश कार्ड है, ऐसा नहीं है। इसमें स्टोरी बुक्स भी है, वर्कशीट भी है, लोकल वहाँ का आर्ट कल्चर, सामाजिक संदर्भ भी है, सभी चीज़ें और हैं इसमें, पोस्टर भी है, खिलौने वगैरह सब है। <clears throat> यह तेरह भारतीय भाषाओं में उपलब्ध है, ये सही है कि ये तेरह भारतीय भाषाओं में उपलब्ध है। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो आई है 2020 उसमें है ये। मच्छर की एक प्रजाति एनोफिलीज स्टेफेंसी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सही कौन सा है? ये प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम और पी विवेक्स मलेरिया परजीवी दोनों को प्रसारित करने में सक्षम है, ये सही है। यह जो मच्छर की प्रजाति है एनोफिलीज स्टेफेंसी मुख्य रूप से अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और एशिया के उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाई जाती है। ये स्टेटमेंट भी सही है। स्टैंडर्ड मॉडल एसएम जो उप परमाणविक कणों के मानक मॉडल है, इसके सिद्धांत के संबंध में कौन सा गलत है ये पूछा गया है। जो मानक मॉडल है एक सिद्धांत है जो उप परमाणु कणों के गुणों, जो उनमें क्वालिटीज है उनको वर्णन करता है, उन्हें अलग अलग जो ग्रुप्स है उनमें वर्गीकृत करता है, निर्धारित करता है, जैसे मजबूत है, कमजोर है, ये विद्युत चुंबकीय है। इसके ये चार मूलभूत बल हैं कि ये पर, मजबूत परमाणु है कि कमजोर परमाणु है कि विद्युत है चुंबकीय है, ये बताता है, लेकिन ये गुरुत्वाकर्षण की व्याख्या नहीं करता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। सागर परिक्रमा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही कौन सा है ये बताना है। सागर परिक्रमा, सागर परिक्रमा क्या है? सभी मछुआरे किस मत्स्य किसान से संबंधित उनके हितकारकों के साथ एकजुटता प्रदर्शित करने के लिए पूर्व में निर्धारित जो समुद्री मार्ग के माध्यम से सभी जो भी कोस्टल स्टेट या यूनियन टेरिटरीज है उनमें आयोजित की जाने वाली एक नेविगेशन यात्रा है। सो, पहला स्टेटमेंट सही नहीं है कि केवल चार तटीय राज्यों में आयोजित होने वाली नौवहन यात्रा नहीं है, एक नेविगेशन यात्रा है। और ये जो भी जितने भी कोस्टल स्टेट या यूनियन टेरिटरी है सभी में मछुआरे और मत्स्य किसानों से संबंधित हितकारकों को एक साथ एकजुटता दिखाने के लिए है। इसका उद्देश्य समुद्री मत्स्य पालन से संसाधनों के उपयोग में एक स्थायी संतुलन प्राप्त करना है। यह स्टेटमेंट सही है।
हाल ही में समाचारों में उल्लेखित किलादी के संबंध संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? किलादी, किलादी क्या है? किलादी तमिलनाडु में, स्पेशली सदर्न तमिलनाडु, दक्षिण तमिलनाडु के जो शिवगंगा डिस्ट्रिक्ट है दक्षिण तमिलनाडु का, उसमें एक छोटी सी बस्ती है किलादी। यह मंदिरों के शहर मदुरई जो है उससे लगभग 10-12 किलोमीटर ही है और जो वैगई रिवर है उसके तट पे है। क्वेश्चन में पूछा है कौन सा सही है। किलादी शहर सभ्यता का एक स्थल है जो संगम युग के दौरान तमिलनाडु में था। ये स्टेटमेंट सही है। सिंधु घाटी सभ्यता का समकालीन माना जाता है। ये किलादी है, ये शिक्षाविदों को वैगई घाटी सभ्यता के बारे में बताती है और सिंधु जो इसका सांस्कृतिक अंतराल को सिंधु घाटी सभ्यता के साथ तुलना करने पर चर्चा को वापस ही सक्रिय हो गई है, लेकिन माना नहीं गया है। पेरियार नदी के तट पे नहीं है, ये वैगई नदी के तट पे तट पे है। तो ए इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ पे एक्चुअली क्या है, चर्चा में इसलिए है क्योंकि अभी रिसेंटली जो तमिलनाडु का राज्य पुरातत्व विभाग है उसके अनुसार किलादी में ईंट की संरचना, विलासिता की वस्तुएं, आंतरिक और बाहरी व्यापार के प्रमाण एक शहरी सभ्यता की मिले हैं, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन में मिले थे, इसलिए चर्चा में है। बीबीएनजी संधि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बीबीएनजी संधि क्या है? इसे treaty of the high sea भी कहा जाता है। Treaty of the high sea यह राष्ट्र राष्ट्रीय क्षेत्र क्षेत्राधिकार से परे क्षेत्रों के समुद्री जैविक विविधता के संरक्षण और सतत उपयोग पर एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। ये स्टेटमेंट सही है। यूएनसीएलओएस के ढांचे के तहत ये वही है समुद्र से रिलेटेड जो अभी हमने पढ़ा था, यूनाइटेड नेशंस का ओशियन से रिलेटेड के ढांचे के तहत विकसित किया जा रहा है, ये भी सही है। इसे संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता कन्वेंशन के तहत लॉन्च किया गया था, ये सही नहीं है। इसको एक्चुअली वन ओशन समिट समिट जो हुई थी फेब 2022 में, फेब 2022 में एक सब, समिट हुई थी वन ओशन समिट, इसमें लॉन्च किया गया था बीबीएनजे संधि को।
सही कौन सा स्टेटमेंट है? राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत सूचीबद्ध है, ये सही है। एनएमसीजी को लागू करने वाली राष्ट्रीय गंगा परिषद की अध्यक्षता केंद्रीय जल शक्ति मंत्री करता है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है, क्योंकि जो राष्ट्रीय गंगा परिषद है उसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं। राष्ट्रीय गंगा परिषद एक जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है या काउंसिल है, उसकी अध्यक्षता भी प्राइम मिनिस्टर करते हैं। कौन सा डिकिंसोनिया के संबंध में सही है? कौन सा कथन डिकिंसोनिया के संबंध में सही है? डिकिंसोनिया क्या है? विलुप्त कोमल शरीर वाले समुद्री जीवों की एक प्रजाति है जो लगभग 500 मिलियन वर्ष पहले एडियाकरण काल के दौरान पाए जाते थे और इनका जो मेन एरिया है वो, वो था ऑस्ट्रेलिया, चाइना, रशिया और यूक्रेन। सी इसका करेक्ट आंसर। भारतीय विधि आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये एक वैधानिक निकाय है, गलत कौन सा है ये पूछा गया है। भारत का जो विधि आयोग है समय समय पे भारत सरकार द्वारा गठित एक गैर संवैधानिक निकाय है, ना कि वैधानिक निकाय है। देखिए लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है। अभी recently law commission of India ने एक रिपोर्ट सबमिट की है, जो पहले के चीफ जस्टिस थे, अब तो खैर रिटायर हो गए वो, कई दो तीन चीफ जस्टिस, दो या तीन चीफ जस्टिस, उनके टाइम पे सेडिशन लॉ, जिसको राजद्रोह देशद्रोह कह सकते हैं आप, राजद्रोह का जो कानून है उसको कहा गया उन चीफ जस्टिसेस के द्वारा जो पहले के चीफ जस्टिस थे उन्होंने, अभी के जो है उनकी तो अभी प्रतिक्रिया इस पे आई नहीं है, लेकिन वो कहते थे कि ये औपनिवेशिक काल की मानसिकता है, ये ये जो देश सेडिशन लॉ है, जो राजद्रोह का देशद्रोह का कानून है, इसको खत्म कर देना चाहिए। अब लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने रिसेंटली ये रिपोर्ट सबमिट किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, जिसमें कहा है कि बोगस है, ऐसा कहना बिल्कुल बोगस है कि आप ये कॉलोनियल मानसिकता है, भारत का तो पूरा संविधान ही कॉलोनियल मानसिकता है। सो उन्होंने ये अभी दी है, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया सरकार बनाती है और ये गैर संवैधानिक निकाय है, पहला स्टेटमेंट सही नहीं है। तो अभी ये चर्चा में अब देखते हैं गवर्नमेंट इस पे क्या एक्शन लेती है। गवर्नमेंट ने इसको होल्ड कर रखा था कि जब तक कोई कमीशन की रिपोर्ट नहीं आती जब तक हम इस पे कोई नियम या कुछ कार्रवाई नहीं करेंगे। अब ये लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने रिपोर्ट सबमिट की है, तो अभी रिसेंटली की है, तो देखना पड़ेगा अब इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करती। ब्रिटिश शासनकाल के दौरान पहले ही विधि आयोग की अध्यक्षता लॉर्ड मैकाले ने की थी।
जो पहला लॉ कमीशन था 1834 में, ब्रिटिश शासनकाल के टाइम पे लाया गया था, जो 1833 का चार्टर एक्ट था उसके तहत लाया गया था और इसकी अध्यक्षता लॉर्ड मैकाले ने की थी। ये सही है। केवल सर्वोच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश आयोग का नेतृत्व करेगा। इसमें लिख रखा है कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसका रिटायर्ड जज ही इसका नेतृत्व करेगा, ऐसा नहीं है। हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश या सुप्रीम कोर्ट का कोई भी न्यायाधीश, रिटायर्ड न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट का और हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश इस आयोग का अध्यक्ष होगा। तो ये गलत है, गलत ही पूछा है तो पहला और तीसरा स्टेटमेंट गलत है। मातृ मृत्यु दर प्रवृत्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा सही नहीं है। अभी संयुक्त राष्ट्र की नई रिपोर्ट आई है, trends in maternal mortality, trends in maternal mortality, मातृ मृत्यु दर प्रवृत्ति। यह विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट है। ये पहला जो स्टेटमेंट है ये सही नहीं है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की नहीं है, ये यूनाइटेड नेशन की है। रिपोर्ट वर्ष 2000 और 2020 के बीच भारत में मातृ मृत्यु दर में मामूली वृद्धि दर्शाती है। 2000 से 2020 के बीच भारत में मातृ मृत्यु दर में वृद्धि नहीं आई है, कमी आई है। पिछले 20 साल में जो मातृ मृत्यु दर है उसमें लगभग 73.5% की कमी आई है और ये एक अच्छी बात है। गलत पूछा है, दोनों स्टेटमेंट गलत। एलसीए तेजस एम के वन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सही कौन सा है ये बताना। ये एलसीए तेजस की बात हो रही है, लाइट कॉम्बैटिंग एरियल जो है, इसका एम के वन है। ये केवल स्वदेशी हथियारों के साथ एकीकृत होगा। एलसीए तेजस एम के टू भारत में विकसित एक लड़ाकू विमान है, ना कि एम के वन।
इसे सुखोई के प्रतिस्थापन के रूप में पेश किया जाएगा। एक दशक में जब जगुआर, मिराज 29 और मिराज 2000 जब रिटायर होंगे या रिटायर होने लगेंगे तो उनकी जगह पे L C A M K two को शामिल किया जाएगा। तो ये सुखोई की जगह नहीं लेगा, सही कोई सा भी नहीं है। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, सही कौन सा है? जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है, यह नासा और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी और कनाडाई अंतरिक्ष एजेंसी के मध्य एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का परिणाम है। पहला स्टेटमेंट सही है। और ये कब लॉन्च किया था? दिसंबर 21 में। यह अब तक का निर्मित सबसे बड़ा, सबसे शक्तिशाली इंफ्रारेड स्पेस टेलीस्कोप है, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ये हबल जो टेलीस्कोप है उसका उत्तराधिकारी है और अब तक का निर्मित सबसे बड़ा, सबसे शक्तिशाली इंफ्रारेड स्पेस टेलीस्कोप है। यह बिग बैंग के ठीक बाद के समय में अतीत में झांक सकता है। जो दूर सुदूर आकाशगंगाओं की तलाश में जो बिग बैंग के ठीक बाद के समय में यह फ्यूचर में क्या होगा उसको ये देख सकता है। साथ ही उस वो जो प्रकाश है जिसे आकाशगंगाओं से टेलीस्कोप तक पहुंचने में कई अरब वर्ष लग गए, उनके बारे में भी ये जान सकता है। न्यू स्टार्ट संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? न्यू स्टार्ट संधि ये बहुत चर्चा में है जब से रशिया और यूक्रेन का युद्ध चला है। ये अमेरिका और रूस के मध्य एक संधि थी जिसने इंटरकॉन्टिनेंटल श्रेणी के जितने भी परमाणु हथियार हैं उन पे नई सत्यापन योग्य सीमाएं निर्धारित की थी। और ये जो न्यू स्टार्ट संधि है ये लागू हुई थी फरवरी 2011 में, 5 फरवरी 2011 को ये लागू हुई थी। संधि का उद्देश्य था सामरिक रूप, रूप से तैनात जो भी परमाणु हथियार हैं उनके वितरण की वहां, वितरण वाहनों की संख्या को कम करना था। इसका जो करेक्ट आंसर आएगा बी आएगा। हालांकि ये अब रशिया ने इसको खत्म कर दिया है, रशिया ने कह दिया है कि वो कोई स्टार्ट संधि नहीं मांगता। पहले स्टार्ट थी, फिर ये न्यू स्टार्ट की गई है। इससे पहले मास्को संधि का था इसका नाम, काफी पहले से चल रही है। ये न्यूक्लियर जो वेपन है रशिया के अमेरिका के पास में, उनसे उनके रिलेटेड जो भी बताया जाता है किस देश के पास न्यूक्लियर है, कहाँ ले जा रहे हैं, इस तरीके की जो जानकारी है वो रशिया ने मना कर दिया कि वो इस संधि को नहीं मानता है। Flue gas desulphurisation, flue gas desulphurisation संयंत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह वायुमंडल में उत्सर्जित होने से पहले ग्रिप गैस से सल्फर डाइऑक्साइड को हटा देता है।
जो फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन है, संयंत्र द्वारा उत्पादित जिप्सम का उपयोग उर्वरक, सीमेंट, कागज, कपड़ा एवं निर्माण उद्योगों में किया जा सकता है। ये भी सही है। कौन सा open network for digital commerce का सही वर्णन करता है? इनमें से कौन सा statement open network for digital commerce का सही वर्णन करता है? इसका जो करेक्ट आंसर आएगा, ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो भारत में खरीदारों और विक्रेताओं के बीच ऑनलाइन लेन देन को सक्षम बनाता है। ये सही नहीं है। यह सरकार के नेतृत्व वाली पहल है जो भारत में ई कॉमर्स उद्योगों के लिए एक सामान्य डिजिटल बुनियादी ढांचा तैयार करना चाहती है। सही है। यह भारत में ई कॉमर्स कंपनियों का एक निजी संघ है। नहीं, ये भारतीय ई कॉमर्स वेबसाइटों के लिए प्रमाणन कार्यक्रम है। नहीं है। इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ये आएगा केवल सेकंड। और ये किसके अधीन है? Open network for digital commerce, ये डीपीआईआईटी जो है, जो उद्योग और वाणिज्य मंत्रालय है उसके अधीन वाणिज्य मंत्रालय का उद्योग और जो आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग है, department of promotion of industry and internal trade जो ये बोला जाता है, department of promotion of industry and internal trade, इसमें स्थापित एक ओपन ई कॉमर्स प्रोटोकॉल है एक्चुअली। सही कौन सा है? वित्त आयोग फाइनेंस कमीशन एक संवैधानिक निकाय है। बिल्कुल ये सही है। वित्त आयोग एक संवैधानिक निकाय है जो केंद्र और राज्यों के बीच जो आवश्यकता के अनुरूप जो प्राप्त आय का विवरण है उससे निर्धारित करता है। संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत भारत के वित्त मंत्री को फाइनेंस कमीशन गठन करना आवश्यक है। आर्टिकल 280 के तहत भारत के फाइनेंस मिनिस्टर को ये परमिशन नहीं है कि वो वित्त आयोग का गठन करेगा। ये प्रत्येक पाँच साल में या उससे पहले वित्त आयोग का फाइनेंस कमीशन का गठन करना आवश्यक है। ये अधिकार दे रखे हैं आर्टिकल 280 में भारत के राष्ट्रपति पति को, ना कि वित्त मंत्री को। पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशों में दो सौ, दो हज़ार इक्कीस बाईस से दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक पाँच वर्ष की अवधि शामिल होगी। ये स्टेटमेंट सही है। जो पंद्रहवां वित्त आयोग का गठन है भारत के राष्ट्रपति ने किया था 2017 में, और इसके अध्यक्ष कौन है? जो पंद्रहवां वित्त आयोग है उसके एन के सिंह, और इसकी सिफारिश अब इक्कीस बाईस से पच्चीस छब्बीस तक पाँच साल के लिए मान्य होंगी।
पहला और तीसरा सही है। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच आयोजित नहीं किया गया है? देखिए, भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच आयोजित अभ्यास कौन से हैं? अजय वॉरियर, ये सैन्य अभ्यास है। कोंकण है, ये नौसेना का है। इंद्रधनुष है, ये वायुसेना का है। और कोंकण शक्ति है जो पहली बार ये ट्राई सर्विस अभ्यास था। इसके अलावा साइट मैक्स है जो सिंगापुर, भारत और थाईलैंड के बीच में एक समुद्री अभ्यास है। बाकी जो अजय वॉरियर है, सैन्य अभ्यास है भारत और यूके के बीच में। कोंकण शक्ति है, ये भारत और यूके के बीच नौसेना का है। इंद्रधनुष है, ये वायुसेना का है। लेकिन जो साइट मैक्स है ये क्या है? सिंगापुर, भारत और थाईलैंड, सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड, इनके बीच में एक समुद्री अभ्यास है, तो ये यूके के बीच नहीं किया गया। आईएनएस सिंधु केसरी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही कौन सा है वो बताना है। आईएनएस सिंधु केसरी ये रूस निर्मित सिंधु घोष श्रेणी की पनडुब्बियों का हिस्सा है, ये बिल्कुल सही है। ये रूस आईएनएस सिंधु केसरी रूस निर्मित है। ये पनडुब्बियां किलो श्रेणी की डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियां हैं। 2018 में पुनर्निर्मित किए जाने से पहले इन पनडुब्बियों को 1989 में भारतीय नौसेना ने कमीशन किया था और सिंधु घोष श्रेणी की पनडुब्बियां हैं जो पनडुब्बियां किलो श्रेणी की डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियां हैं और ये 3000 टन भार सक्षम करने ले जाने में सक्षम है। ये स्टेटमेंट भी सही है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ग्रामीण आय का दो तिहाई अब गैर कृषि गतिविधियों से उत्पन्न होता है, ये स्टेटमेंट सही है। ग्रामीण सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 47% आबादी आजीविका के लिए कृषि पर निर्भर है। भारत की 65% जो पॉपुलेशन है ये गांव में रहती है और उसमें से 47% लोग हैं जो गांव में रहते हैं वो इनकी जो आजीविका है वो मेनली खेती पे ही डिपेंड है, एग्रीकल्चर पे डिपेंड है। सो पहला और दूसरा दोनों ही सही है। National data and analytics platform के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके कौन सा सही है? National data and analytics platform है एक केंद्रीकृत प्लेटफॉर्म है जो इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा, देखिए इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय का national data and analytics platform है, ये नीति आयोग का है।
मंच केवल सरकारी अधिकारियों हेतु सुलभ है और जनता के लिए नहीं खुला है, ऐसा नहीं है। ये जो एनडीएपी है, national data and analytics platform, इसमें नीति निर्माता, सिविल सर्वेंट, यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं या रिसर्चर हैं, जर्नलिस्ट हैं, आम नागरिक समाज समूह, ये सभी इसमें शामिल है। तो ये गलत है। सही पूछा था, कोई सा भी इसमें से सही नहीं है। ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा सही है? एचआईवी की बात हो रही है। वायरस मस्तिष्क के जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है उसको प्रभावित करता है एचआईवी। ये कथन सही है। एचआईवी आदमी के मस्तिष्क में जो सेंट्रल न्यूरो सिस्टम है उसको प्रभावित करता है। वर्तमान में संक्रमण का कोई इलाज नहीं है। एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी का उपयोग करके रोग का प्रबंधन किया जा सकता है। ये स्टेटमेंट भी सही है। हमिंग बर्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? हमिंग बर्ड, हमिंग बर्ड अमेरिकी महाद्वीप के हैं और ये इनकी लगभग 350 प्रजातियां जो अलग-अलग रंगों की होती है। ये अमेरिकी महाद्वीप का है, स्थानीय है। सही पूछा है, सही कौन सा है? तो ये अमेरिकी महाद्वीप का है, सही है। भारत के सनबर्ड्स की तुलना इन पक्षियों से की जा सकती है। इनकी तुलना भारत के जो सनबर्ड्स हैं उनसे की जाती है। एजेटेक में इन्हें सूर्य की किरण के रूप में संदर्भित किया गया है। एजटेक में इन्हें हुइत्जिलिन या सूर्य की किरण के रूप में संदर्भित किया गया है। ये बात सही है। Atacama large millimetre sub millimetre array के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही कौन सा है? अल्मा सुना होगा आपने, ALMA, Atacama large millimetre sub millimetre array, Atacama large millimetre या सब मिलीमीटर एरे, ये एक अत्याधुनिक टेलीस्कोप है जो मिलीमीटर और सब मिलीमीटर की जो तरंग दैर्ध्य पर आकाशीय पिंड है उनका अध्ययन करता है। धूल के बादलों के माध्यम से प्रवेश करते हैं और खगोलविदों को जो धूमिल और दूर के आकाशगंगा या तारे उनकी जांच करने में ये मदद करते हैं। तो पहला स्टेटमेंट सही है। पूरी तरह से ये परियोजना यूरोपीय दक्षिणी वेधशाला द्वारा फाइनेंस है। ये जो अल्मा है ये यूरोपियन सदर्न ऑब्जर्वेटरी जिसकी बात क्वेश्चन में की गई है, यूरोपीय दक्षिणी वेधशाला, यूरोपियन सदर्न ऑब्जर्वेटरी, ऐसा नहीं है। इसमें यूनाइटेड नेशन की जो नेशनल साइंस फाउंडेशन है वो है, जापान की जो राष्ट्रीय प्राकृतिक विज्ञान संस्था है national institute of natural science वो भी है, कनाडा की जो एनआरसी है वो भी है, कोरिया की है, साउथ कोरिया की जो के एस आई है वो है, ताइवान की भी है इसमें। ताइवान की कौन सी है? ये ताइवान की है, ये भी है। तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है, पहला ही सही है। निम्नलिखित में से किस जल निकाय की जर्मनी के साथ सीमा नहीं है? इनमें से किसकी सीमा जर्मनी के साथ नहीं है? देखिए ये आप मैप में जरूर देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है इन चीजों को मैप में देखना। जर्मनी है नौ देशों से बॉर्डर शेयर करता है, फ्रांस है, लग्जमबर्ग है, डेनमार्क है, बेल्जियम है, स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रिया है, चेक गणराज्य हो गया, पोलैंड है, नीदरलैंड है। इनसे जर्मनी टोटल नौ देशों से बॉर्डर शेयर करता है। अब किससे सीमा साझा नहीं करता है? देखिए ये उत्तरी सागर से करता है, क्योंकि मध्य यूरोप में क्या है, मध्य यूरोप में है बाल्टिक सी, और जैसा ही यूरोप के नौ देशों से बॉर्डर शेयर करता है जर्मनी, तो मध्य यूरोप में तो हो गया बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर। सो बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर से जर्मनी की सीमा नहीं लगती है। ये आप इसको मैप में देखेंगे तो आप क्लियर हो जाएंगे कि जर्मनी, मैप में एक बार जरूर देखिएगा आप इसको, और मैप में देख कर जर्मनी एक्चुअली यूरोप का जो नॉर्थ वेस्ट है यूरोप का उसमें आता है, और जो बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर है ये मिडल यूरोप में आते हैं, इसलिए इनसे बॉर्डर शेयर नहीं करता है। एजियन और जो पश्चिम भूमध्य सागर है इससे करता है। नहीं पूछा है तो इसका करेक्ट आंसर आएगा this one. Olive Ridley के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही कौन सा है?
ऑलिव रिडली कछुए ये विश्व में सभी समुद्री कछुओं में सबसे छोटे और प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। ये मांसाहारी होते हैं और इनका नाम उनके जैतून के रंग के आवरण से मिलता है। तो ये पहला स्टेटमेंट सही है। ये बड़े पैमाने पर घोंसले बनाने के लिए जाने जाते हैं, जिन्हें जिसे अरीबादा कहा जाता है। ये बड़े पैमाने पर घोंसले बनाते हैं और इसमें हजारों जो मादाएं हैं वो अंडे देती है। अंडे देने के लिए एक ही समुद्री तट पे एक साथ आती है। वे प्रशांत, अटलांटिक और हिंद महासागर के गर्म पानी में पाए जाते हैं। ये ऑलिव रिडली टर्टल्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, आप जरूर इसको पढ़िएगा। हाल ही में मिशन शक्ति खबरों में थी, इसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है? मिशन शक्ति को जो पंद्रहवां वित्त आयोग है, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन, इसकी अवधि जो 2021-22 से बाईस दो हज़ार इक्कीस बाईस से 25-26 के लिए लॉन्च किया है। अभी जैसा हमने जिक्र किया था, ये मिशन शक्ति लॉन्च किया है। मिशन शक्ति एक समेकित महिला सशक्तिकरण का कार्यक्रम है जो महिलाओं की सुरक्षा, संरक्षा और सशक्तिकरण के लिए है। तो मिशन शक्ति की बात हो तो महिलाओं की सुरक्षा और सशक्तिकरण के लिए ये गवर्नमेंट का कार्यक्रम है। बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। उम्मीद है ये आपको यूजफुल लगा होगा। आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। All the very best, good luck, thank you very much.